नमस्कार, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि फिर से पोषण ट्रैकर ऐप में एक नया अपडेट को जोड़ा गया है और वो अपडेट है 11.6 का। तो आप लोग इस वीडियो में बने रहिए, आपको 11.6 के अपडेट में क्या कुछ बदलाव किया गया है। जैसा कि तीन बदलाव किया गया है पोषण ट्रैकर ऐप के 11.6 में। पहला है offline implementation of home visit data. जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में जो लाभार्थियों का home visit data online mode में कर रहे थे, तो अब जो अपडेट आया है, आप लोग इस पोषण ट्रैकर ऐप में home visit डाटा को अब आप लोग ऑफलाइन मोड में भी कर सकते हैं। दूसरा है removal of counts from screen. तो पोषण ट्रैकर ऐप में जो लाभार्थियों की कैटेगरी थी, जिसमें कितने लाभार्थियों को हमने ऐड किया है, उसकी सूची हम लोग वहीं से देख लेते थे, लेकिन अब उसको यहाँ से फ़िलहाल हटा दिया गया है। और तीसरा है माइनर बग फिक्सेस। तो यानी आप लोग की जो प्रॉब्लम चल रही थी पोषण ट्रैकर ऐप में लाभार्थियों को ओपन करने को लेकर कि किसी भी लाभार्थियों का जो डेटा है वो जल्दी से ओपन नहीं हो पा रहा था, तो इन्हीं प्रॉब्लमों को यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। तो तीनों नए बदलाव के बारे में हम लोग स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। तो आपने अभी तक पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट नहीं किया है तो यहाँ पे आप इसको अपडेट कर सकते हैं। हमने यहाँ पे इस पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लिया है और नया अपडेट जानने के लिए यहाँ पे टच करके देख सकते हैं कि ये कौन सा अपडेट है। तो यहाँ पे देख सकते हैं 11.6 का ये नया अपडेट जुड़ चुका है। तो चलिए अब हम लोग चलते हैं पोषण ट्रैकर ऐप में और वहाँ पे देखते हैं ये जो तीनों नए बदलाव हुए हैं वो कैसे काम करेंगे और आपकी जो प्रॉब्लम पोषण ट्रैकर ऐप में चल रही थी वो ठीक हुई है या नहीं हुई है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा जो हमेशा से रहती है कि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल पे आप नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को आप आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर भी करते रहें ताकि उनको भी समय-समय पर नई-नई जानकारियाँ मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, सबसे पहले आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लेंगे। अपडेट करने के बाद यहाँ पे ओपन वाले बटन पे टच करेंगे तो आपका पोषण ट्रैकर ऐप ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपसे लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन मांगेगा, तो यहाँ पे आप लोग जिस भाषा को सेलेक्ट करना चाहें वो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे फ़िलहाल हिंदी को सिलेक्ट कर रहे हैं। हिंदी पे टच करेंगे तो आपसे यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर पूछेगा, तो आप लोग अपना जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे आप लोग डाल देंगे और चार अंकों का जो एम पिन आप लोगों के पास है वो आप यहाँ पे डाल देंगे। तो देखिए, हमने यहाँ पे पोषण ट्रैकर ऐप में अपना मोबाइल नंबर और एम पिन दर्ज कर लिया है। दर्ज करने के बाद अब हम यहाँ पे लॉगिन करे पे क्लिक करेंगे तो हमारा इजीली लॉगिन हो जाएगा। जैसे कि पहले ऑनलाइन मोड में लॉगिन नहीं हो पा रहा था, अब यहाँ पे ऑनलाइन मोड में भी लॉगिन होना स्टार्ट हो चुका है। तो आप लोग लॉगिन वाले पे क्लिक करके थोड़ा देर वेट कर लीजिएगा, उसके बाद आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो ऑनलाइन मोड में लॉगिन हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पे लॉगिन हो चुका है ऑनलाइन मोड में। तो ये प्रॉब्लम तो चलिए ठीक हो चुकी है। अब जो तीन नए अपडेट आए हैं उसके बारे में हम लोग बारी-बारी से जान लेते हैं। जैसे कि पहले हम बेनिफिशरी वाले कैटेगरी को ओपन करेंगे। ओपन जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो लाभार्थियों का डाटा यहाँ पे आप लोग देख पा रहे थे कि कितने लाभार्थियों को हमने किस कैटेगरी में ऐड किया है, वो यहाँ से आप लोग देख पा रहे थे। तो अब यहाँ से वो लाभार्थियों का जो नंबरिंग है वो यहाँ से हटा दिया गया है। अब आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में जो लाभार्थियों का डाटा है नहीं देख पाएंगे कि कितने लाभार्थियों को हमने ऐड किया है। इसको पता नहीं क्यों हटा दिया गया है, बट यहाँ पे जो अपडेट है उस वो आपको मैं बता रहा हूँ। देख सकते हैं अब लाभार्थियों का जो कैटेगरी है उसको ओपन करेंगे। तो पहले क्या हो रहा था कि जो लाभार्थियों की कैटेगरी है वो जल्दी से खुल ही नहीं रहा था। तो, तो ये जो माइनर बग फिक्सेस हैं वो अब यहाँ पे ठीक हो चुके हैं। अब आप यहाँ से किसी भी लाभार्थी में जाके जो भी वर्क करना चाहते हैं वो आप इजीली कर पाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कि किसी किसी लाभार्थी में आप लोगों का थोड़ा सा वक्त लग सकता है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि इस प्रकार से अभी भी जो सर्वर की प्रॉब्लम है वो ठीक पूरी तरीके से नहीं हुई है। तो चलिए अब हम लोग दूसरे अपडेट के बारे में बात कर लेते हैं कि दूसरा अपडेट क्या है। जैसे कि ये जो home visit शेड्यूल का आप लोग कैटेगरी देख रहे हैं, इस कैटेगरी में जो अपडेट आए हैं कि आप लोग ऑफलाइन मोड में इन लाभार्थियों का डाटा सबमिट कर पाएंगे। तो हम यहाँ पे ऑफलाइन मोड में भी करके देखेंगे कि ये लाभार्थियों का डाटा सबमिट हो रहा है या नहीं। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ भी आ, कितने लाभार्थियों के घर पे हमको home visit करना है उसका भी डाटा यहाँ से हटा दिया गया है। तो चलिए अब हम, अब हम किसी एक लाभार्थी के कैटेगरी को ओपन कर लेते हैं। ओपन जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो लाभार्थियों की कैटेगरी है कुछ इस प्रकार से खुल रही है। तो अब हम इसको ऑफलाइन मोड में करके देखेंगे कि ये ऑफलाइन मोड में वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो यहाँ पे हम एक लाभार्थी का जो लेट हो गया है उसको यहाँ पे भर के देखेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे अपना नेट ऑफ कर दे रहे हैं। नेट ऑफ करने के बाद यहाँ पे हम इस लाभार्थी के home visit डाटा को सबमिट करके देख रहे हैं। हमने यहाँ पे डेट सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद इस सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर रहे हैं। तो देखिए अभी क्या दिखा रहा है, नेटवर्क उपलब्ध नहीं है। तो इस प्रकार का मैसेज अभी आप लोगों को देखने को मिल रहा है, यानी अभी आपका जो home visit का डाटा है वो ऑनलाइन मोड में ही काम होगा, लेकिन अपडेट आया हुआ है कि आप लोग ऑफलाइन मोड में काम कर सकते हैं। तो आगे चल के ये ऑफलाइन मोड में वर्क करने लगेगा, तो हम आपको इसके बारे में भी बताएंगे कि ऑफलाइन मोड में वर्क कर सकते हैं।
तो जो तीसरा अपडेट है माइनर बग फिक्सेस, तो वो आप लोग देख ही चुके हैं कि जो लाभार्थियों का कैटेगरी शो नहीं कर रहा था तो तो वो अब यहाँ पे काम करने लगा है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कि जो तीन नए अपडेट आए हैं, जिसमें कि हमने आपको बारी बारी से तीनों अपडेट के बारे में जानकारी दे दिया है। आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। आप सभी का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।